गाईज क्या आपको पता है कि कैटबरी चोकलेट्स की शुरुबात असल में शराब को छुड़वाने के लिए की गई थी जी हाँ गाईज अब ठीक सुन रहे हैं ये बात है उस समय की जब पूरे ब्रिटेन में जिन नाम की अलकोहल बहुत ही जादा फेमस थी और ये इतनी सस्ती थी कि ब्रिटेन की एक बड़ी आबादी को इसकी लत लग गई थी जिसकी वज़े से ब्रिटेन में क्राइम रेट अचानक से बढ़ गए थे क्योंकि उस दोरान लोग नशे में धुत होकर क्राइम करने लगे थे महीं दूसरी तरफ ब्रिटेन की एक अबादी ऐसी भी थी जिसने शराब बंदी के लिए अंदोलन चला रखे थे और उनी में से एक शक्स थे जोन कैटबरी जिन्होंने साल 1824 में लंदन के बर्मिंगम में अपनी चोटी सी एक दुकान खोली जिसमें वो ड्रिंकिंग चोकलेट्स बनाते थे और बेचते थे ताकि लोग अलकोहल की जगा ड्रिंकिंग चोकलेट्स ही पीए और हुआ भी कुछ यू ही ब्रिटेन के लोगोंने कैटबरी इतनी जादा पसंद की और ऐसे मेजन वीडियो के लिए श्चेयर सब्सक्राइब और लाइक मिलता है अगली वीडियो में